नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत। दोस्तों, आज मेरे पास एक 24 इंची का एलईडी टीवी है, जो कि इसमें केवल पिक्चर का प्रॉब्लम है, बैकलाइट नहीं जल रहा है। तो मैंने अलग से बैकलाइट को चेक किया था, अलग से बैकलाइट जो है जल रहा है, साउंड इसमें ओके है। तो अलग से मैंने क्या किया, यूनिवर्सल जो है multiinverterbord मैंने लाया है। तो इसमें बहुत सारा कनेक्शन इसमें देखने को मिलता है, जो कि ये छब्बीस इंच ले लेकर पैंसठ इंच तक एलईडी टीवी में यूज होता है। इसमें बहुत सारा वायर मिल जाता है साथ में। तो इसका कनेक्शन कैसे करना है आज के वीडियो में हम वही बताने वाले हैं। तो आप यदि नए इलेक्ट्रीशियन हैं और एलईडी टीवी मैकेनिक है तो आप इसके बारे में कुछ जानकारी लेना चाहते हैं तो सबसे पहले मेरी चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें। तो यहाँ पर देख रहे हैं इसका जो है सप्लाई का कनेक्शन इसमें देना है। इसमें चार वायर मिल जाता है और ये दोनों साइड में देख रहे हैं यहाँ पर केवल एलईडी टीवी के लिए है और ये अलग से जैक है इसमें लगाने के लिए। तो इसमें कनेक्शन कहाँ पर कितना वोल्टेज देना है तो सबसे पहले हमको चेक करना होगा। इसमें देख रहे हैं चार वायर है, रेड वाला पर बारह वोल्ट सप्लाई देंगे, ब्लैक वाला पर जो है माइनस सप्लाई जाएगा और इसमें पीला वाला दो वायर है तो इनेबल वाला जो पॉइंट है उस पर हम सप्लाई देंगे दो वोल्ट ले लेकर पाँच वोल्ट तक। तो सबसे पहले मल्टीमीटर से हम चेक कर लेंगे कि कहाँ पर कितना वोल्टेज मिल रहा है। तो हमको बारह वोल्ट या पाँच वोल्ट के आसपास में सप्लाई मिलना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें सप्लाई देकर और वोल्टेज को चेक कर लेंगे। तो चलिए यहाँ से मैंने स्टैंड बाई कर दिया और उसके बाद में हम सबसे पहले फर्स्ट में बारह वोल्ट जो रेड कलर का वायर है उस पर बारह वोल्ट सप्लाई देंगे। तो यहाँ पर बारह वोल्ट लिखा हुआ है, तो बारह वोल्ट आप कहीं से भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं बारह पॉइंट तेईस मिल रहा है, यानी कि बारह वोल्ट सप्लाई यहाँ से हम देंगे। और उसके बाद में जो चार वोल्ट सप्लाई, पाँच वोल्ट सप्लाई हमको मिलना चाहिए। तो यहाँ पर जो आईसी है बैकलाइट के लिए, तो इस आईसी के पिन पर हम चेक करेंगे कि पाँच वोल्ट सप्लाई कहाँ पर मिल रहा है। देख रहे हैं यहाँ पर चार पॉइंट छिहत्तर, यानी कि पाँच वोल्ट के लमसम में यहाँ पर सप्लाई मिल रहा है, जो कि येलो कलर का जो इनेबल वायर है तो यहाँ पर हम पाँच वोल्ट सप्लाई देंगे। और जो ब्लैक कलर का वायर है तो कहीं बॉडी से ग्राउंड से कनेक्शन दे देना है। इस तरह से मैंने कनेक्शन इसका कर दिया है। और, और चलिए इसमें हम सप्लाई देकर चेक करते हैं। तो यहाँ पर मैंने मेन लीड को मेन बोर्ड में लगा दिया और चलिए यहाँ से हम स्टैंड बाई रिलीज करते हैं। उसके बाद में देखते हैं इसका जो बैक लाइट है जलता है कि नहीं। देख रहे हैं दोस्तों, बैक लाइट जो है बिल्कुल सही है, जल गया है। तो यहाँ चलिए इस पैनल को थोड़ा उठा कर देख देख रहे हैं स्क्रीन जो है ब्लू कलर का दिख रहा है। तो दोस्तों कोई भी कंपनी का एलईडी टीवी हो, बैकलाइट का यदि प्रॉब्लम हो जाता हो तो आप मल्टी इन्वर्टर बोर्ड जो है मार्केट ले ले आकर इस तरह से आप कनेक्शन, सिंपल सा उपाय है, सिंपल सा तरीका है। और यहाँ जो एक्स्ट्रा वायर है इसको काट देना है। तो हमको केवल तीन वायर का आवश्यकता है, एक बारह वोल्ट रेड कलर का, एक येलो कलर का जो वायर है इनेबल, उस पर पाँच वोल्ट सप्लाई देना है और ब्लैक कलर का जो वायर है उस पर निगेटिव सप्लाई देना है। तो यहाँ पर बैक लाइट का जो लीड है, सॉकेट है, तो इसमें उल्टा सीधा भी हो जाता है। तो आप तो उल्टा होने के कारण क्या होगा कि आपका बैक लाइट नहीं जल पाएगा। तो यहाँ से आपको पलट कर देख लेना है। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर मैंने अब क्या करेंगे कि यहाँ इस तरह से टेप को लगा लेंगे और यहाँ पर हम इस बोर्ड को एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको देख लेना है कहाँ पर जगह है, तो वहाँ पर बोर्ड को एडजस्ट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर इन्वर्टर बोर्ड को हम यहाँ पे एडजस्ट कर लिए और उसके बाद में एक बार और इसको जो कैबिनेट है, कैबिनेट फिट करने से पहले एक बार और इसको चेक कर लेंगे। उसके बाद में इसमें जो सेटअप बॉक्स है, डीटीएच जो होता है, उसे कनेक्ट करके और चलाकर देख लेते हैं। देख रहे हैं जल रहा है यहाँ पर। तो दोस्तों आप इसके बारे में इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में कुछ भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे, इसलिए कि कमेंट के अनुसार हम लोग का ध्यान रहता है कि कौन सा वीडियो हम लोगों का अपलोड करना है।